कितनी दृश्णा में जीते हैं हम जिंदगी का भरोसा नहीं सपने बहुत लंबे लेकर जीते हैं कितने बड़े अर्मान लेकर के जीते हैं हम कोई कहता है हम सौने के महल बनवाएंगे कोई कहता है हम सहिंसा बन जाएंगे मगर ये कोई नहीं कहता कि आदमी की जिन्दगी की इतनी बस उकात है और चार दिन की चांदनी और फिर अधेरी रात है ध्याने लगे भूकी निगाए और भूके मन को भरना बहुत फुश्किल का काम है तेजोरी भरना आसान है लेकिन भूकी निगाहों को भरना बहुत कठे लोग कहते हैं कि दुनिया पेटी के पीछे भाग रही है मैं कहता हूँ ना पेट के पीछे भाग रही हैं दुनिया यदी भाग रही है तो भूकी निगाह और भूके मन के पीछे भागा करती है भूका मन कभी तरप्त नहीं हो नहीं कभी भोजन करने बैठते हो लो रोटी आती है पेट को भूक लगती है पेट कहता है जो है वह मुझे खाने को देदो पेट को कुछ नहीं चाहिए जो डालोगे पेट उसमें अत्रप्त हो जाएगा लेकिन जैसे इथाली लगती है तो भीतर से आवाज आती है यार पूरी होती तो और मजा आ जाता पूरी आ गई मन कहता है यार कचोड़ी होती तो और मजा आ जाता अब कचोड़ी भी आ गई अब मन कहता है इसमें इंदोर का सेव डल जाता रतलाम का तो और मजा आ जाता रतलाम का सेव डल गया अब मन कहता यार इमली की खटाई होती तो खाने का मजा कुछ और महलाओं की मुह में पानी आ रहा है आ रहा है पीजाओ नहीं तो उपर की वरसात कल जेली है ज्यान रह कि इसलिए भगवान महावीर कहते हैं कि आवश्यक्ता में जी हो आकांचा में नहीं हो इसके पीछी तुम्हाज़ गून करते हो इसमारे पास नहीं है उसके पीछे तुम बगल्वने खुमा करते हो सपोच करो कि आपके मन में आपके पाकिट में नभे रुपे रखे हैं बाजी वाले के में दस रुपे रखे हैं तो तुम इस फिराक में रहते हो यार वो दस का नोट इधर आ जाता तो पूरे हाँ experience देखो कितने जल्दी बोल देते हैं पूरे सो तो होई जाते ध्यान रखे ये आदमी दस रुपे के पीछे पागल बना भूमता है वह इस फिराक में रहता है कि उसका दस का नोट मेरे पाकिट में आ जाए तो कम से कम पूरे सो हो जाएंगे ध्यान रखे जब धरती पर है तो परमात्मानेन नब्भे रुपाइ़ दे करके तुम्हें भेजा था अब सो शय आधमी दस रुपे के पीछे जिन्दगी भर भागता है ध्यान रखना वो दसकभी भी पूरे होते हैं नहीं है ध्यान रख् cic इसमरेन रखे आदमी का मन 1090 रुपे का सुख नहीं भोगता 10 रुपे के पीछे पागल बनता है कभी कल्पना करना तुम्हारे मुझा एक दाट तूट जाए 32 दाट में और एक दाट तूट गया तो दिन भर जीव क्या करती है अरे 31 दाट का सुख भोगती है या एक तूटे के पीछे पागल बनी रहती है दिन बर जी वहीं वहीं जाती है मेरा एक दाट कहां गया अरे नादान आदमी एक दाट के पीछे आशु मत बहां 31 दाट का सुख भोगने का प्रयास कर दस उंगलियां हादों में है एक उंगली तूट जाए तो हम रोते हैं आशु बहाते है अरे जो मिला है उसमें सुखी रहोगे तो जीवन आनंद में दीतेगा और जो नहीं है उसके पीछे पागल बनोगे तो भागते रहोगे लेकिन हाथ में कुछ भी लगने वाला नहीं है